नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ वैशाली और आप देख रहे हैं Khabri Madhya Pradesh. चलिए चलते हैं आज की खबरों की ओर।
मध्यप्रदेश में मार्च की पहली तारीख को लाडली बहनाओं को मिलेगी राशि। मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने बालाघाट और छिंदवाड़ा को विकास कार्यों की सौगातें देते हुए एक ऐलान किया कि मार्च माह में लाडली बहना योजना की किस्त पहली तारीख को ही मिल जाएगी। मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव ने बुधवार को बालाघाट में कहा कि बहन बेटियों के कल्याण के लिए जारी कोई योजना बंद नहीं होगी। लाडली बहन योजना में मार्च माह की किस्त पहली तारीख को बहनों के खाते में जारी कर दी जाएगी। उन्होंने कहा, मैं अपने आप को मुख्यमंत्री नहीं, जनता का मुख्य सेवक मानता हूँ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश के प्रधान सेवक हैं और मैं मुख्य सेवक के रूप में प्रदेश के विकास और जन कल्याण को समर्पित हूँ। 25 फरवरी को अमित शाह का होगा मध्य प्रदेश दौरा। चुनाव से पहले एमपी में गृह मंत्री अमित शाह का दौरा निर्धारित किया गया है। 25 फरवरी को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का मध्य प्रदेश में आगमन होने जा रहा है। भोपाल, खजुराहो और ग्वालियर दौरा कर बूथ सम्मेलन, जनसभा और भाजपा के वरिष्ठ नेताओं के साथ बैठक लेंगे। बता दें कि लोकसभा चुनाव से पहले अमित शाह का एमपी दौरा काफी महत्वपूर्ण होने वाला है। शैक्षणिक गुणवत्ता में बड़े शहर पिछड़े, छतरपुर पहले स्थान पर। प्रदेश के सरकारी स्कूलों में शैक्षणिक गुणवत्ता, नामांकन और मूलभूत सुविधाओं में छतरपुर जिले को पहला, खंडवा को दूसरा और डिंडौरी को तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है। हालाँकि इन जिलों को भी बी ग्रेड ही मिला है। प्रदेश के बावन जिलों में से किसी को भी ए ग्रेड नहीं मिला है। चालीस जिलों को बी ग्रेड और बारह जिलों को सबसे खराब प्रदर्शन यानी सी ग्रेड मिला है। इस बार की रैंकिंग में बड़े शहर पिछले साल के मुकाबले पिछड़ गए हैं। एमसीयू में अनियमितताओं को लेकर एबीवीपी ने किया धरना प्रदर्शन। राजधानी में स्थित माखनलाल पत्रकारिता विश्वविद्यालय में बुधवार को अनियमितताओं को लेकर अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के कार्यकर्ताओं ने बुधवार को प्रदर्शन किया। दोपहर एक बजे से शाम पाँच बजे तक एबीवीपी के छात्र कार्यकर्ता धरने पर बैठे रहे और प्रबंधन के खिलाफ नारेबाजी करते रहे। चार घंटे तक चले जोरदार प्रदर्शन और हंगामे के बाद कुलपति केजी सुरेश ने छात्रों की समस्याओं को ठीक करने का आश्वासन दिया। इसके बाद छात्र छात्राओं ने धरना समाप्त करने के लिए वो मान गए। उन्होंने अपनी मांगों को लेकर कुल सचिव को ज्ञापन दिया है। इंदौर जिले से जल हट अभियान शुरू। प्रदेश के हर जिले में जल संरक्षण, जल संवर्धन और वर्षा जल की उपयोगिता को बढ़ावा देने के लिए जल हट अभियान की शुरुआत शीघ्र की जाएगी। इस अभियान के तहत व्यापक जन भागीदारी से तालाबों को जीर्णोद्धार, गहरीकरण एवं उनका सौंदर्यीकरण किया जाएगा।
तालाबों को अतिक्रमण मुक्त करने की कार्रवाई प्राथमिकता के साथ की जाएगी। जल हट अभियान से समाज के हर वर्ग को जोड़कर जन आंदोलन बनाया जाएगा। इस अवसर पर मंत्री श्री सिलावट ने बताया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का संकल्प है कि वर्तमान समय के अनुसार अभी प्राकृतिक जल स्रोतों को का संरक्षण किया जाए, जल की प्रत्येक बूंद को बचाया जाए। उनके संकल्प को पूरा करने के लिए प्राकृतिक संतुलन और पर्यावरण संरक्षण के लिए जल संचयन के लिए कार्य योजना बनाई जा रही है। प्रथम चरण में इंदौर जिले के इक्यावन तालाबों की जल संवर्धन तथा जल संरक्षण कार्य योजना अनुसार कार्य प्रारंभ कर 30 जून तक कार्य पूर्ण कर लिए जाएंगे।
जुड़े रहिए Khabri के साथ, क्योंकि Khabri की है हर खबर पर नजर।